Welcome friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। आज की वीडियो में दो मदरबोर्ड का कंपेयर करेंगे, दोनों आसूस की तरफ से हैं। एक एल जी ए बारह सौ सॉकेट पर चलने वाला है जो आपके इंटेल के टेंथ और इलेवन जनरेशन के प्रोसेसर को सपोर्ट करता है। साथ ही साथ एक दूसरा वाला जो मदरबोर्ड है ये भी आसूस की तरफ से है, एल जी ए सत्रह सॉकेट पर चलने वाला और इंटेल की ट्वेल्थ जनरेशन सीरीज पे ये चलने वाला और उस पर सपोर्ट करने वाला ये मदरबोर्ड आपको देखने को यहाँ पे मिल जाता है। दोनों ही सीरीज में देखिए ये पाँच सौ दस सीरीज है आसूस की तरफ से और ये आपकी छः सौ दस सीरीज है। तो दोनों में जो है पाँच सौ दस और छः सौ दस में क्या डिफरेंस है देखेंगे। और D D R four technology पे दोनों हमारे मदरबोर्ड बेस्ड हैं। एल जी सत्रह सौ सॉकेट हमारा बनाया गया है इंटेल की ट्वेल्थ जनरेशन सीरीज़ के लिए, लेकिन अगर आप इसके साथ D D R four technology use करते हो तो आपको दोनों में क्या बेनिफिट देखने को मिलता है, क्या नुकसान देखने को मिलता है, वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो देखिए यहाँ पे दोनों मदरबोर्ड आपके आमने सामने यहाँ पे आ गए। एक मदरबोर्ड है पाँच सौ सीरीज़ का आसूस की तरफ से, दूसरा मदरबोर्ड है आपका छः सौ सीरीज़ का मदरबोर्ड। दोनों मदरबोर्ड में देखिए डिज़ाइन आपको सेम सेम नज़र आता है। एक चल रहा है बारह सौ सॉकेट पे जिसमें आपकी इंटेल की टेंथ और इलेवन जनरेशन सपोर्ट कर रही है, दूसरे पे आपके एल जी सत्रह सॉकेट है जिसमें आपकी इंटेल की ट्वेल्थ जनरेशन सीरीज कर रही है। दोनों D D R four technology पे बेस्ड हैं। तो देखिए यहाँ पे दोनों का प्रकार भी साथ ही सेम ही है। माइक्रो ए टी एक्स है, माइक्रो ए टी एक्स यहाँ पर भी है। डी डी आर फोर बत्तीस सौ मेगा हर्ट्ज ये भी सपोर्ट कर रहा है, ये भी सपोर्ट कर रहा है। P C I four point zero, three point zero के स्लॉट दोनों में है। एम डॉट टू जो है इसमें सिंगल स्लॉट है, इस वाले में खाली डबल स्लॉट देखने को मिल जाता है। बाकी वन जी बी की इसमें लाइन है, इसमें भी सेम लाइन है। डिस्प्ले पोर्ट इसमें ही मिलता है, इसमें भी आपको देखने को मिल जाता है। एच डी एम आई का और डी सब वाला पोर्ट दोनों में देखने को आपको मिल जाते हैं। U S B three point zero की भी आपको दोनों में पोर्ट्स देखने को मिलता मिल जाते हैं। साटा सिक्स जी बी पर सेकंड के दोनों में पोर्ट्स देखने को मिलेंगे। बाकी सेम सेम आपको सब फंक्शन दोनों में सेम सेम देखने को मिल जाते हैं। तो यानी कि यहाँ पे देखिए बनावट भी आपकी बिल्कुल ही सेम है दोनों में, डिफरेंस आपको कुछ ज़्यादा विशेष नज़र नहीं आ रहा है। ये सेम ही आपको पोर्ट्स नज़र आ रहे हैं। और ये छः सौ वाली सीरीज़ है आपकी, इसमें भी आपको सेम ही सेम पोर्ट्स नज़र आ रहे हैं, सिवाय यहाँ पे सत्रह सौ जो है सॉकेट यहाँ पे लग जाएगा आपका और उस वाले में बारह सौ, यहाँ पे दो एम डॉट टू लग जाएंगी, वहाँ पे सिंगल ही लग रही है। तो देखिए यहाँ पे भी लिखा हुआ है, यहाँ पे सिंगल एम डॉट टू लग रही है पाँच सौ दस वाले में, इस वाले मॉडल में, इस वाले में आपको छः सौ दस वाले में यहाँ पे आपको डुअल एम डॉट टू यहाँ पे लग जाएगी आपकी। प्राइसिंग की बात करें, इलेवेंथ और टेंथ जनरेशन को सपोर्ट करने वाला ये आपको लगभग साढ़े छः हज़ार के आसपास देखने को मिलता है। और जो जबकि दूसरा वाला जो हमारा मदरबोर्ड है छः सौ सीरीज़ वाला, जिसमें आपके एल जी और सत्रह सौ सॉकेट है और ट्वेल्थ जनरेशन के प्रोसेसर को सपोर्ट करने वाला है, तो ये तकरीबन आठ हज़ार के आसपास देखने को मिलता है। पंद्रह सौ के आसपास, सोलह सौ के आसपास डिफरेंस दोनों में देखने को मिल जाता है। बात करें हमें दोनों में क्या फ़ायदा है, क्या नुकसान है, तो दोनों में जो है D D R four technology हो, यूज हो रही है और दोनों में बत्तीस सौ मेगा हर्ट्ज़ तक की फ्रिक्वेंसी ही यूज हो रही है। तो बेनिफिट जो है आपको ये लोएस्ट वाले मॉडल में ज़्यादा मिलेगा। आप इस वाले मॉडल में अगर पीसी बिल्ड करते हो तो आपको D D R five technology का पूरा उपयोग करने को नहीं मिलेगा। परफॉर्मेंस वही मिलने वाला है जो आपका i three जो लोएस्ट वाली ट्वेल्थ जनरेशन से नीचे वाली सीरीज़ है उनसे जो परफॉर्मेंस मिलता वही आपको जो है परफॉर्मेंस इसमें भी मिलेगा। तो अगर आप ट्वेल्थ जनरेशन के साथ बिल्ड करना चाह रहे हैं पीसी, तो आपको ट्वेल्थ जनरेशन के लिए प्रॉपर मैच बनाना पड़ेगा, जिसमें D D R five supported RAM, D D R five supported आपका एन वी एम ई और पूरा बेस्ड ऐसा होना चाहिए जिसमें पूरी की पूरी D D R five technology use हुई हो, तब तो जाके आपका D D R five technology के साथ ट्वेल्थ जनरेशन का बिल्ड बनाना अच्छा है। वरना अगर आप D D R four technology पे ही सेटअप बनाते हो ट्वेल्थ जनरेशन के प्रोसेसर को यूज करके, तब आपका बेनिफिट जो है कुछ नहीं होने वाला है। इससे बढ़िया आप जो है इसमें पैसा ना डाल के इलेवन जनरेशन में पैसा डाल सकते हो, जिसमें ज़्यादा आपको प्रॉफिट मिलेगा। D D R five technology best है अगर ट्वेल्थ जनरेशन के साथ पीसी बिल्ड कर रहे हैं, और टेंथ इलेवन जनरेशन के साथ अगर बिल्ड कर रहे हो तो D D R four technology पे ही करें। ट्वेल्थ जनरेशन के प्रोसेसर को अच्छी तरह से यूज करने के लिए आपको D D R five supported motherboard और रैम इस तरह के कंपोनेंट्स की ही आवश्यकता पड़ेगी। डी डी आर फोर के साथ बिल्ड ना करें ट्वेल्थ जनरेशन के लिए। तो उम्मीद है बात समझ में आई होगी। तो कोई कमेंट हो कमेंट कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।